और बड़ी कबर गोंडा से सड़क हाथसे में दो बच्चों की मौत हो गई बीजीपी प्रत्याशी की काफेले के साथ यहाथसा हुआ काफेले की कार से बच्चों को रॉंडा करण भूशन सिंग के काफेले को कार ने रॉंड दिया है इसके साथ यह आपको बता दें कि दो ब प्रस्वीर आप दो बच्चों की मौत हो गई है एक घायल है गोंड़ा में यह हाद्सा हुआ सडख आधसे में दो बच्चों की मौत हुई है कारण भूशन सिंग्ग के काफिले से हादिसा हुआ का फिले की कार्प ने बच्चों को रौनदा है देवमणी त्रिपाथी हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए है जाधर जानकारी के साथ देवमणी कैसे यह हादसा हुआ अभी क्या लेटेस्ट अपडेट है हादसे को लेकर देखी यह बार्टे इंता पार्टी के सांसर्च हैं विर्बूसें सर्ण सिंग उनके बेटे हैं और मौजुदा पमें में वो कैसर गन सीट से भाज़ता के प्रतियासी थे इनका काफिला करनल गन से वजूर पूर की तरफ जा रहा था यहां पर रास्ते में बैकून डिगरी क कोड़ जिसमें लिखा हुआ है यह वाहन लगातार चुनाओं में भी वैसे इनके साथ काफिले में चलता था उसी वाहन से फाचुनर कार है उस वाहन से तीन बच्चों को रहुंदा है इसमें तो की मौत हो गई है और तीसरे की हालत गंभीर है जिसको प्याच्ची में इला खास बात यहां पर यहां भी है कि करन बूशन और नहीं उनका कोई व्यक्ति वहां पर रुका पहले इलाज की कुशिश की गई लेकिन सिर्व मौके से सब लोग चले गए और पुलिस और ठानी लोग वहां पर इकठा हैं तड़क जाम कर दिया गया है देव बनी